Assalamualaikum welcome to student tube आज की इस लेक्चर में chapter 5 icon part 1 business math बुखे शाहिद जमाल की chapter है linear and quadratic equation question है हमाई पास 5.65 1 upon x plus 2 upon y is equal to 16 और 5 upon x minus 3 upon y is equal to 2 तो सबसे पहले अगर हम consider करें इसे यानि कि 1 upon x को consider करें x के और 1 upon y को consider करें y के ठीक है तो यहाँ पर अगर देखे 1 upon x जो है वो x के consider किया है हमने और 1 upon y जो है अब यहाँ पर कोई value भी हो सकती ठीक है 1 हमने इसलिए लगा है कि upon वाली जो x की value जो है उसको हम x के consider कर रहे हैं और इसको y के ठीक है तो यहाँ पर यह हो जाएगा 1 upon x is x plus और 1 upon y को हम कर देंगे 2y ठीक है क्योंकि यहाँ पर value है अब यहाँ पर कुछ नहीं है तो इसलिए से y लिखा है हमने अगर उपर value है तो फिर वो 2y है या फिर 3 है तो 3y ठीक है so x plus 2y is equal to 16 और यहाँ पर 5x 5x minus 3y is equal to 2 तो बाकी सेम है तरीका equation 1 को multiply करेंगे 5 से equation 1 multiply by 5 ठीक है so यह हो गई 5x plus 5 to the 10y is equal to 5 को 16 से करेंगे 18 80 ठीक है फिर equation 2 को करेंगे multiply by 1 ठीक है so अगर 1 से multiply नहीं भी करेंगे तो equation वो ही है तो यह हो जाएगा 5x minus 3y is equal to 2 तो अब यहाँ पर इन दोनों को subtract करेंगे subtract equation 3 and 4 तो यह हो गई हमाँ पस 5x plus 10y is equal to 80 और 5x minus 3y is equal to 2 plus minus minus plus ठीक है तो यहाँ पर यह cancel हो गया यहाँ पर यह हो गई 13y is equal to 80 and 2 minus हो रहे है यहाँ पर क्योंकि यह plus है तो minus होगा 80 मेंसे 2 minus होंगे तो रह जाएगा 78 so y is equal to 78 upon 13 is equal to 6 अब value put करेंगे तो यहाँ पर यह हो जाएगा अब है putting y is equal to 6 so x plus 2 6 is equal to 16 ठीक है so x plus 6 2 is equal to 16 then x is equal to 16 minus 12 x is equal to 4 ठीक है तो अब हम इसे upon में अगें कैसे लाएंगे as we know हमने क्या किया था x जो है वो 4 के equal है और y जो है वो 6 के equal है अब यहाँ पर now again तो यहाँ पर है x is equal to 4 तो हमारा answer आ गया 1 upon 4 x की जगह पर क्या आ गया 4 फिर है y की इसके equal 1 upon y के तो 1 और y की जगह क्या आ गया 6 तो यह आ गया हमारा answer तो I hope के question आपको अच्छे समझ आ गया होगा मजीर exercises and questions के लिए चाहल को कर दें सब्सक्राइब और साथी अपने classmate and friends से शेयर भी जरूर कने and for more you can visit our website www.studentdiv.info Allah Hafiz आप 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 आप